दोस्तों यहां पर भारी सीन हो गया आप कल रात हो याइस यार PC खराब हो गया डैड ही समझ लो आप यहां पर में सरकेट पूरा जाम उड़ा दी एक तम गड़दा छील दिस रात में मतलब यहां देखो में जो पार्ट होता है न PC का वही खराब हो गया वैसे मेरा यह PC यह 1,000,000 प्लस का होगा जरूर और उस पर ही मैं अधिटिंग वे डिटिंग का काम अपना चलता है हुआ क्या था रात में में शॉट्स चैनल पर में रात ही में वीडियो डालता हूं 11-12 बजी के आस पर वही एडिट कर रहा था अचानक से भाई Motherboard Clash हो गया मतलब खुदी से बंद एकदम अब मेरे को लगा भाई wiring की इशू हो तो होनी नी चाहिए को चलता फिरता PC बंद हुआ है बहुत अच्छे से अनलाइस करा सब कुछ बताने वालो रात भर में मैंने एवन पूरा PC आप बोल सकते हो रिविल्ट कर दिया पर हां बहुत बड़ी प्रावलम में अंफस चुके वैसे आपको बता हूं को यह PC खराब हुआ था आप बुरो चल कैसे रहा तो अभी तो या और अगर मैं आपको टाइम दिखा हूं तो यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर देख सकते हैं तो फोर्टी के असपास हो रहे हैं और अचानक से वाई नॉर्मली वाई इस टालता हूं शॉर्ट चैनल पर तो एडिटिंग चल रही थी वाई अपने दबबेदार PC में और अचानक से भाई यह चीज बंद हो गई है अब मुझे नहीं पता भाई इसके पीछे रीजन क्या है मैंने ट्राय करा अलग अलग स्विच वोर्ड में ट्राय जो नॉर्मल चीजे रहती है जो लो करते वो मैंने कर चुका हूं पर अभी मैं आपको चीज दिखा हूंगा प् अपना फोन बेसिकली कनेक्ट कर दिया है और आपको अगर दिखा पहूं तो यह चार्ज हो रहा है अभी सेम यही सिचुएशन यूज कर रहे है अब इसी प्लग में मैं पीसी का कनेक्ट करता हूं यहां पर मेर पास तारे अवलेबल है टोटली सारी जितनी चाहिए होती है तो यह मैंने लगाया मेन सरकट में ठीक है यह अपने यहां कर दिया और यह है बेसिकली जो मेन यूज होगी इसका इंप्लिमेंटेशन देखो जैसे मैं यहां पर करूँआन है यहां आपको लाइट दिखेगी हैर यूग करता हूं और यह देखो लाइट आपको थोड़ी वाइरिंग वाइरिंग में नहीं है मदर वोड या फिर प्रोसेसर यही ऐसी दो चीजे जहां पर प्रॉब्लम आ सकती थी और फिर मैंने इस चीज को करने के लिए कि क्या चीज में प्रॉब्लम है क्योंकि लिकानना तो पड़ेगा यह एक अंदाजे पे तो नहीं चल सकते तो मैंने यहां प्रोसेसर भी चेंज करा, रैम भी चेंज करी और सब कुछ करा और एट दे रिजल्ट मिला बागी अब दोस्तो सवाल उठता है इसमें गरवण का होगी है तो मेरे को लगता है यह तो इसके अंदर पावर सप्लाइ में कुछ प्रॉब्लम आई है क्योंकि थोड़ी बहुत लाइट जल रही है तो इससे पता चलता है कि मदर बोर्ड में शायद इतनी बड़ी मैं अभी सबसे पहले पावर सप्लाइ चेंज करने वाला ओके तो अभी का सीन किया मैंने सारी तारे चेंज कर दिया यार पूरा PC थोड़ी खोलू है यह सारी पुरानी पावर सप्लाइ तहें यह तीनों हटा दी और यहां मैंने एक नया आए वैसे तो यह 450 है मैं जानता अब भी यह नहीं चलाना तो यह समझ लो बहुत भारी लफड़ा हो जाएगा क्योंकि काफी फिर मदर बोर्ड में में डील करना पड़े और मदर बोर्ड तो भाई सस्ते मिलते भी नहीं है ठीक है और here we go let's see the problem is in mother board okay man okay दोस्तो लंबी प्रेड हो गई है तो यहां mother board की दिक्कत हो सकती है जितना मुझे लग रहा है क्योंकि power supply तो okay okay report है क्योंकि light अभी भी जल रही है पर complete power नहीं जा पा रही है okay दोस्तो अभी मैं क्या कर रहा हूं भाई यहां पर मैंने सारी चीजे दीरे दीरे चेक कर रही है like RAM अभी मैंने चेंज करके देखा power supply तो तीन अलग लग चेंज करके देख लिया not working तो यह पूरा सीन था भाई मतला पूरा PC हमने रिवेल्ट करा और at the end पता चला फिर जाके की motherboard में इशू है अब देखो इस इशू क्या बोलू यार यह motherboard ना जब से मैंने लिया था तो भाई मैंने पहली बार जब प्रोसेसर निकाला ना motherboard से ऐसा खीचा कि यह जो प्रोसेसर रहती है उसकी भी तारे टूट गई थी तारे नहीं वह नीच वाले पिंस होती है इस पर आई बटन पर वीडियो देखना बड़ा कॉमेडी सीन हो गया था motherboard भी खराब साथ में मैंने खुद प्रोसेसर खराब कर दिया फिर दोनों का रिवो करा था मतलब वह होता है न वारेंटी क्लेम वह सीन करा था AMD वाला प्रोसेसर था वो तो अनलाइन हो गई थी वारेंटी क्लेम और मदरबोर्ड का बता हो तो आफलाइन करना पड़ गया था अगेन भाई दो साल बास सेम इंसिडेंट हुआ पर हाँ उस पहले वाले इंसिडेंट से इतना था कि मेरे पास सब कुछ बैक अप था मतला उस समय मैंने सोच लिया था ऐसा कुछ अकर फ्यूचर में हो तो क्या करेंगे तो कि अभी आपको यह वीडियो देनी है बाई एडिटिंग वेडिटिंग यह सब कैसे हो पाएगी उस समय मैंने एक और पीसी और एक्स्ट्रा कॉंपोनेंट्स ले रखे थे तो राइट आप चलनी पार रहा है यह चल रहा है जो आप देख रहे हो क्या अटक गया देख रहे हो इसका यह वाल पेपर हम चलाते थे कैसे अटका पड़ा हो यह इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने अपने पुराने 10,000 वाले PC को कनेक्ट कर दिया उसमें इतनी पावड नहीं है यह बड़ा funny scene हो गया अगेन मेरे साथ अगर पसंद आई है वीडियो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हूँ, सब्सक्राइब कर सकते हूँ और PC related वीडियो के लिए शेर कर देने हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तके लिए बायर जै हिंग जै भारत वंदे माँ तराम